सब्सक्राइब करें अच्छे वोगया आज जो डिट लेका है प्रकास इंडेस्ट्री यह लेग्या लेकिन इसमें कि आपको पहले लाकर बताना था अब करना था अगर आप प्रकास इंडेस्ट्री में कोई भी पोजीशन बना है तो आप पोजीशन को अटा सकते और इसे प्राइब आप देखेंगे तो इसको एक लेटर इसु हुआ है और आप खुद देखिए प्रकास इंडस्टी इसको 5.28 को यहीं लेटर इसु हुआ है और यहनोंने एक क्लारिफिकेशन भागा है यांपर सब्सक्राइब कर दिया है विए प्रकास इंदस्री ने साइन करके दिया है अभी तक इनको कोई भी इनको एटेश्मेंट ओडर कहीं से भी इन्फोस्मेंट डायेक्टर से नहीं हुआ है जबकि एक मेडिया में एक अच्छा कासा यह चल रहा है कि इन्होंने कोल इसके मी किया हुआ है और यह न्यू जाया है आपका इकनोमिक डेश से आप देखेंगे यह आप एकनोमिक टाइम साया हुआ है कि एडी एटेश एसेट वर्थ रुपिज ओवर रुपिज वन थाजन सेवन तीन करोड अप दी कंपानी और इसके लिए इसको क्लारिफिकेशन चाहिए एक्शली हुआ क्या था कि एक ओल ब्लॉक इनको एसाइन किया गया था और यह दोजाल साथ की बात है तो 2017 की बात है तो इन्होंने क्या ब्लॉक एटेश का ऐसा डिक्लीर हुआ था बात ही चल रही थी और उसमें इन्होंने यह बता दिया कि हमको प्लॉक मिला है यह यहां पे जो बताय जा रहा है इन शेट्मेंट इसेंट्र प्रोप अजसेंसे सेट्ट अट धार्ट इन को बोला कि हमको को ब्लॉक एड लॉट हो चुगा है जब कि एक्च्वल में यह अलॉट क्या हुआ कब हुआ फर्वरी 2008 को और किसको किसको वह प्रकास इंडस्ट्रीज को हुआ और इसकेस इस बात को हुआ तो इन्होंने यह इसका जो 2007 को फाइदा क्या हुआ इसको इनकी नेटवर्थ बढ़ गई और इन्होंने क्या किया प्रिफरेंशिल से रिशू किया प्रीमियम वफ 180 तो इसके लिए एडी बोलता है कि आपने रॉंग डिकलरेशन शेवी को दिया है उसके चलते आप पे एडी ने 117 करोड का दोखा दड़िका केस फाइल की किया है और इसके इसी के लिए आज सेयर में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है और उसी के जवाब में आप देखेंगे तो पांस आज कल उन्होंने प्रकास इंडस्ट्री ने एक लेटर लिखा है और उसका क्लारिफिकेशन दिया है कि जो यह इमेल कॉम्मुनिकेशन डेटेट पांस देशन दो जार अठारा लेटर नमबर इसी सर्वलें साथ सो चोगदव अभी तक ऐसी कोई भी इंक्वारी से भी से इनको नहीं मिली ऐस इसके लिए देखें एक कंटिनूस फॉल कर रहा है और आप देखेंगे तो वेटेट एबरेस बॉल्म से भी यह निगेटिव सेंटिमेंट बना चुका है एक्च्वल में इसको ब्रासी चोहतर पे क्लोज करना था एक आसी पचास पर क्लोज किया तो इसके सारे तरब निग क्या स्वस बनाए तो उसी नूच के बाद यह अप गया था अपकर यह प्रेट जो था नवर्ण संथा जून 2007 फी था न्यूंबर 27 नवमबर 27 देखेंगे तो यह अक्टूबर 2 नौमबर इसी पृट में यह जंप लेकर की यह हाय बना है था और उसके बाद यह अच्छा का सब्सक्राइब यहां से देखने को मिला आपको फिर वापस बाद में 9 को साथ के बाद जो भी यह तो हो सकता है कि यह जो आज का फॉल दिख रहा है अभी जो मंतली वेसिस में फॉल दिख रहा है यह कंटिन्यू रहे और आपको हो सकता है कि वापस यह अच्छा कासा लो आपको यहां से दिखा सकता है तो सबसे पहले कोशिस करके यह 55-56 को नहीं तोड़े तो यह जो लेबल है 74.096 जो किसका 200 डेमा भी है तो यह फिर वापस आपको अच्छा कासा लो लेबल पर आपको देख सकता है और इसका जो लो लेबल है यहाँ जो यही बनाया था यहाँ से जो अप लिया था और वापस और नीचे जाना हुआ तो नीचे भी जा सकता है तो जो आपको बता है तो जहां से चालू हुआ था उठना यहां से हुआ था यहां बोल सकते हैं 24 25 तो वापस वहां तक की लेवल को भी टच कर सकता है तो अभी और इसमें देखेंगे जो मंतली केंडल बन रहा है अब इसका जो बड़ी बड़ी देखिए कितना सॉलेट डर्क है और अच्छा खासा तोटने पर माद आए तोडने के लिए तैयार है तो आप इसे दूर रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा अगर कोई भी पोजीशन है तो इसमें मत बनाईए जब तक कि इनके क्लारिफिकेशन और क्लियर नहीं हो जाता है इन्होंने तो क्लारिफिकेशन दे दिया कि सेभी ने पूछा नहीं और इसको अगर दूसरे अगर ए अगर जो आदमी अगर ऐसा सही है कि उन्होंने के पहले उन्होंने अगर पॉब्लिस करके उसका फाइदा उठाया है थायँधर के बाद लास्ट टिविदिन पे किया थी तो चार साल से उसके बाद और एक ची नीगेटीब भी एक खाली है पर्मोटर अपनी पॉजिशन बही देखिए कोर्ट टू-कवाट्र ग्लीज कर रहा है एफाई देखिए क्वाटर टू क्वाटर सेल कर रहा पॉंट्टू 3 परसेंट से डैंड किया जून को था उसका उन्चालिस पॉंट्ट सिक्स तो उन्चालिस पॉंट्ट्री जिरो पे सेप्टेमर में आ गया जून में तो एफाई का कैस्य पॉजिशन अच्छी नहीं है अगर एक वाइस के लोगा देख लेते हैं यह देखिए सेल कितना बताता है आप सेल देखिए तो 29 क्रोड का सेल बताता है दस परसेंट प्लस होना चाहिए अच्छा जो माना जाता है तो आपके पास पर ले निगेटिव था और आप साथ करोड का आप दिखा रहे हैं तो कैस कहां चला जाता है आप दूसरी को इंवेस्टमेंट अक्टिविटी कर रहे हैं आप डिविडेंट पे आउट नहीं कर रह अब इसके अच्छे चीज़ और बुरे चीज़ को देख लेंगे अब वुक बैल्यू का 4.45 मिल रहा है तो अगर किसी को ऐसा यह सोचके लेना है कि भुक पहलों के सामने सस्ता मिल रहा है लेना है तो ले लीजिए 167 का बुक बैल्यू उसके पॉन पर नैन के सामनी मिल रह पहले आप देखेंगे तो बड़े-बड़े लोगों का नाम आ रहा था इसमें बड़े-बड़े मंतब समझे कि जो नामी ग्रामी लोग ने उन्होंने इसमें पोजिशन बनाई भी थी अब जो आ रहा है उससे प्रॉब्लम होगी अब देखिए क्या क्या इसके प्रॉफिट तो डिकलेर करता है पर मोटर कंटीनास अपने स्टेक को कम कर रहा है इसकी जो सेल्स कुरों था वो लास्ट फाइवियर से 3.18 के इसका टेक्स रेट जो है बहुत कम है रिटेन अब एकुटी तीन साथ से 7.29 है और पर मोटर ने अपने 62.63 पर परसेंट को प्लीज रख दिया तो आप खुद सोचे पर मोटर को खुदी इस कंपनी में जब बिलीव नहीं है कैस फुलो जेनरेशन नहीं है कोई इंवेस्टमेंट प्रोपोजर नहीं है उसके बाद से सेवी का केस आता है तो आपको लगता है इसमें पोजिशन बनाना चाहिए मेरे अंदास्वे तो नहीं बनाना चाहिए और यह को फ्यूचर का है निसे नहीं तो मैं डेरिवेटिव से आपको बाहर आ जाना चाहिए अगर कोई भी पोजिशन है जितना भी विलत आपको निकाल के आपको बैट जाना चाहिए अगर यह वापस 25 रुपय पे चला गया तो आपको बहुत ही अफसोस करना पड़ेगा इस सारे एजक्रेशन परपस से थे और आपको अगर कोई भ से जरूर से जरूर बात करनें फिर वे डिसे लिए वीडियो देखनें